दोस्तों आज मैं आपको बता रही हूँ पांच ऐसे बेस्ट बहतरीन इजी योगासनों का अभ्याज जिससे आपके रेप्रोडक्टिव ओर्गन्स को आप हेल्दी रखेंगे आपके जननांगों की जो सेहत है वो इंप्रूव होगी चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो कोई इनका अभ्यास करें तो इरेक्टाइल डिस्फंशन का प्रॉबलम इंपोर्टेंसी यानि नुपुनसक्ता की प्रॉबलम इनफर्टिलीटी का प्रॉबलम प्रॉस्टेट ग्लैंड का इनलाज हो जाना महिलाओं के यूट्रेस को अच्छी तरीके से स्वस्त रखती हैं उन अझन रंतर योग का अभ्यास करता रहता है उससे स्ट्रेस, चिंटा, परिशानिया ऐसे दूर भागती है जैसे पुलिस को देखके चोर भागता हो तो इन योग अभ्यासों को आपको हर दिन करना है लेकिन एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि योग अभ्यास तो आपकी सांसों के स्थिती कैसी होगी, ये भी आपको ध्यान रखना बहुत जरूरी है, घबराईए नहीं, ये सारी टेकनीक इसी वीडियो में आपको पता चलेगी, कि कैसे आसन का अभ्यास करना है, उन आसनों को करते वक्त कैसे सांसों का ध्यान रखना है, ये सारी चीजे, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, आपसे घुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा, और अगर मेरा प्रयास पसंद आ रहा है ना, तो इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों रिशुदारों के साथ जरूर शेयर कीजेगा, इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मलता, बहुत खुशी होती है कि हमारा परिवार कैसे बड़ा हो रहा है, और आप इस परिवार का अटूठ हिस्सा है, नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा, आप सभी का स्वागत करती हूँ, आपके अपने यूट्यूब चैनल योगाविश शहीदा में, दोस्तों कैसे हैं आप सभी, तो सबसे पहले हम जिस आसन का अभ्यास कर रहे हैं, इसका नाम है बद्ध कोण आसन, लेकिन हम इसको डाइनमिक अभ्यास करेंगे, बद्ध कोण आसन का अभ्यास हमारे पूरे के पूरे पेल्विक रीजिन पर ब्लड फ्लो इंप्रूफ करेगा, साथी जो इनर थाइज हैं इनकी मसल्स को, और साथी लोवर बैग पर भी इसका बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ता है, चाहे मेल हो या फीमेल, दोनों इसका अभ्यास करेंगे, और आज जो भी अभ्यास बता रहे हैं, इसमें मेल फीमेल का कोई भी फिल्टर नहीं है, कोई भी अभ्यास करें, तो दोनों पैर के पंजों को इस तरीके से ऐसे जोड़ लें, सासों का विश्येस ध्यान रखें, त्रूआउट दो सेशन आपको सासों का ध्यान कैसे रखना है, ये बताया जाएगा, दोनों पैर के पंजों को ऐसे पकड़ लें, अब दोनों हाथों को ऐसे घुटने के उपर रखें, सास ले ले यहां पर, और सास छोड़ते हुए जैसे किताब बंद करते हैं, वैसे दोनों घुटनों को एक दूसरे से के साथ जोड़ें, इसका अभ्यास हम 10 बार करेंगे, सास लेते हुए खोलें, सास छोड़ते हुए ऐ से बंद कर दें सांस लेते हुए खोले जैसे किताब खोलते हैं और सांस छोड़ते हुए ऐसे बंद कर दें इसका अभ्यास दस बार करें 15-20 बार करें जैसे लेकिन अगर आप ऐसे अभ्यास करतें तीन सेट दस-दस के कर लें और दस-दस के रिपेटेशन के इससे क्या होगा ये सारे जो भी आज मैं योगा पॉश्टर बता रही हूँ ना इनसे जो भी हमारे reproductive organs related hormones है ना sex hormones है चाहे testosterone, estrogen, progesterone इन सारे hormones का secretion बढ़िया तरीके से होगा तभी तो मदद करेंगे न हमारे reproductive organs को healthy रखने में इस तरीके से open करें तो इसका अभ्यास हर रोज करें ऐसे open करें और जो माताएं बहने इसका अभ्यास हमेशा करती रहती हैं उनको delivery के वक्त जब वो प्रसव के दौरान बच्चे की delivery करती हैं तो वो delivery भी normal होती है और उनको बहुत ही ज अच्छी तरीके से पूरी की पूरी जो कूले की कमर की और inner thighs जन्नांगों की सेहत अच्छी improve हो जाएगी flexibility भी improve करेगी अब दोनों की दूसरे के साथ जोड़ लें जो भी attention हुई उसको release कर दें अगर ऐसे पूरा ना पकड़ पाएं तो जैसे ऐसे पकड़ सकते हैं ऐसे पक अगर आप मेरे साथ जुड़ के मेरी नीगरानी में रहे के योगा भ्यास करना चाहते हैं आप चाहते हैं कि आप जो योगा भ्यास करें मैं उनको देखूँ अगर आप कोई गलती कर रहे हैं तो मैं उसको correct करूँ वो भी आपकी health condition के हिसाब से तो आप सभी का स्वागत है मेरी online yoga classes में ये online yoga classes सुभा के 7 बजे और शाम के 7 बजे होती हैं आपको करना क्या है नीचे मैंने अपनी website का ये link share किया हुआ है website visit कर लीजिए या तो नीचे ये whatsapp number share किया हुआ है इस whatsapp number पर एक whatsapp कर दे ताकि आपको class के बारे में सारे retail भेज दी जाए आज इन online yoga classes के माध योग का अभ्यास करती हूँ उनकी health condition के हिसाब से ताकि वो अपनी health condition से उभर सके और पूरी जिन्दगी योग का अभ्यास कर सके अब हम अगले आसन का जो अभ्यास कर रहे हैं इसका नाम है अर्ध मतसेंद्र आसन या half spinal twist बहुत ही जादा असरदार है इस तरीके से cross link position पे बैटे है ना यहीं से अभ्यास करना शुरू कर देंगे तो अभी पहले हम left pair को ऐसे ही घुटने से मोड के रख रहे हैं left घुटने को ऐसे मुड़ा रहने दे left eddy को right hip के नीचे ऐसे रखे और right pair की eddy को left घुटने के पास ऐसे रख दे ये हो गया ऐसे side से देखिए इस तरी ठीक है आप चुकि मेरा right pair मुड़ा हुआ है इसलिए मैं right हाथ की हथेली को body के पीछे रख रही हूँ अब पहले सबसे मालों कि आप में से कोई बहुत बिगनर अभ्यास कर रहा हो तो वो किस तरीके से अभ्यास करेंगे पहले simple वाला देख ले फिर थोड़ा सा challenge आड करें सास ले गहरी लंबी और सास शोड़ते हुए पीछे देखें ऐसे पीछे देखें और अपने right गुटने को left shoulder की तरफ खीच के रखें जिससे पेट पर अच्छा दबाओ आए आपके जननांगों पर अच्छा हल्का दबाओ आए spinal cord twisted है गर्दन और कंधे बहुत अच्छी तरीके से खिचे हुए है और फिर सास ले और सामने देखें तो सास लिया ठीक है और सास को छोड़ते हुए पीछे देखा 10 सेकेंड होल्ड किया और फिर सास लेते हुए ऐसे सामने देख रहे हैं दूसरी तरफ से भी देखें और यह अभ्यास जो है बहुत बिगनर के लिए हो अभी बहुत से लोगों का इतना flexibility एकदम से नहीं हो जाता भीरे-दीरे अभ्यास करने से होता है तो वो लोग ऐसे अभ्यास करें अब मेरा left pair मुड़ा हुआ है तो left palm को body के पीछे रख दिया right AD को left hip के पीछे नीचे रखा औ और धीर इसे सांस लिया और सांस छोड़ते हुए गर्दन को ऐसे पीछे घुमाया कि अपने left shoulder की तरफ देख रहे हैं और left भुटने को right कंधे की तरफ ऐसे अंदर की तरफ खीच रहे हैं थोड़ा देर यहाँ पर रुकेंगे सांसों को रोकेंगे और सांसे लेते हुए ऐसे सामने देखेंगे लेकिन देखेंगे अगर इस posture को आप जादा देर तक रोकेंगे तो सांसों की स्थिती कैसी होगी ज़रा देख लीजिए सांस लिया राइट साइड से पहले देखिए सांस लिया वहिस्तिती पैरों की वहिस्तिती राइट पाम को बोड़ी के पीछे रखा और लेफ्ट पाम से राइट गुटने को लेफ्ट शोल्डर की तरफ खीच रहे हैं सांस लिया पीछे देखिए और सांसों को नॉर्मल ल इसी तरीके से सासे नॉर्मल लेते रहें ऐसे गिंती मत करने लग जाईएगा गिंती मैं इसलिए कर रहे हूँ ताकि आपको सहूलियत हो समझने में सासे नॉर्मल लेते रहे आप पॉस्चर को रिलीज कर दें तो ऐसे जब किसी पॉस्चर को आप जादा देर तक रोकते हैं और उस पॉस्चर से मिलने वाले इफेक्ट पर अपना ध्यान लेके जाते हैं तब आपको उससे बहुत मदद मिलती हैं दूसरी तरफ भी इसी तरीके से लेफ्ट पैर को घुटने से मोल लिया अभी तो लेफ्ट पैर को कर लिया था आप दूसरी तरफ इसका अभ्यास ऐसे है सास लिया और सास छोड़ते हुए पीछे देखिए और सासे नॉर्मल लेते और छोड़ते रहें और इसको भी 30 सेकेंड होल्ड कीजिए या एक मिनट तक होल्ड कीजिए जैसी आपकी इक्षा हो वैसी लेकिन सासे लेते और छोड़ते रहें और जितना पीछे देखेंगे उतना ही जादा आपको इसका चैलेंज आपको समझ में आएगा जादा से जादा देर तक पॉस्चर को होल्ड करके रखिए अब यह अभ्यास कर लिया इस अभ्यास को करने के बाद थोड़ा सा हर एक पॉस्चर के बाद आराम से लेट जाए ऐसे आराम से लेट गए शावासन में दोनों पैरों के बीच में फासला कर लिया दोनों हाथों के बीच में फासला कर लिया रेस्ट कर लिया अब कर रहे हैं अध्ध मतसेंद्र आसन का जो आसन अभी ये तो हो गया बिगनर्स के लिए अब हम जो अभ्यास कर रहे हैं वो जिनका अभ्यास थोड़ा अच्छा है वो करें तो इस तरीके से आप क्या करेंगे दोनों पैरों को ऐसे पॉड़ी के सामने खी ऐसे रख दे और राइट पैर की एड़ी को लेट भुटने के पास ऐसे रख दे ऐसे ठीक है ये ऐसे रख दिया अब राइट पैर मुड़ा हुआ है तो राइट हाथ को बॉड़ी के पीछे रखा लेफ्ट हाथ को धीरे से ऐसे चछत की तरफ खीचे चछत की तरफ देखे सास ले ले और सास छोड़ते थोड़ा सा पीछे की तरफ जुके पेट को अंदर की तरफ खीचे और पूरा का पूरा ट्विस्ट करते हुए पेट पर दबाओ, पूरे के पूरे जननांग पर दबाओ और पैर के, राइट पैर की एड़ी को, एंकल को पकड़ ले और पीछे देखें, 10, 9, सासे रोक के रखें, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 सामने देखें, पॉस्चर को रिलीस कर दें, हाथ को रिलीस करें, दोरों पैरों को सीधा करें आराम से ऐसे सीधा करके बैट गएं, अब हमने एक साइट से अभ्यास कर लिया अब दूसरी साइड से, अब राइट पैर को घुटने से मोड लिया ऐसे, तो राइट पैर की एड़ी को लेफ्ट हिप के अंदर रखा ऐसे left pair को भी मोड लिया left pair का ankle जो है right घुटने के पास है अब body के पीछे अपने palm को रखा right हाथ को छट की तरफ खीचे ऐसे खीचे सास ले और सास छोड़ते वे पीछे की तरफ हलका सा ऐसे twist करें और ऐसे body के पीछे देखें सासे रोख के रखें और फिर धीर इसे posture को release कर दें तो ये तो हुआ कि जब हम 5 सेकेंड या 10 सेकेंड posture को hold कर रहे हैं इसी posture को जब आप ज़्यादा देर तक hold करेंगे तो सासे normal लेते और छोड़ते रहें और शवासन में आराम करें आईए अब अभियास कर रहे हैं धनुरासन या बोपोस का इसका बहुत अच्छा effect आपके पेट पर आएगा पेट की सारी मांस पेशियों पर हलका दबाव मिलेगा जिससे abdominal muscles मस्बूत होंगी आपके reproductive organs पर इसका अच्छा दबाव पड़ेगा साथ ही आपकी lower back की strengthening, आपकी spinal cord की strengthening होगी तो अराम से ऐसे आप अपनी mat पर पेट के बल लेट जाएं पेट के बल जब लेट गए हैं तो धीरे से अपने right pair की ankle को right palm से left pair की ankle को left palm से ऐसे पकड़े head down कर दे और जैसे ही सास ले गही लंबी ऐसे धीर, ऐसे थाई को भी उठाएं और ऐसे छट की तरफ देखे सासो को रोके पास से दस सिकेंड पॉस्चर को hold करके रखें ऐसे ही और फिर सास छोड़ते हुए head down कर दे इसका अभ्यास तीन repetition करेंगे तीन set करेंगे और सासो को कम से कम पास से 10 सिकेंड पॉस्चर को रोकना है तो सासो को नॉर्मल लेते छोड़ते रहें सास ले गही लंबी रोक के रखें पॉस्चर को जितना आपकी सहूलियत हो जितनी देर तक सासे नॉर्मल लेते छोड़ते रहें और छट की तरफ देखें और आराम से पॉस्चर को रिलीज कर दें और रेस्ट करें यासे क्रोकोडाइल पोज या मकरासन में अब हमने क्रोकोडाइल पोज या मकरासन में रेस्ट कर लिया है अब हम शवासन में लेटकर पीट के बल लेटकर किये जाने वाले योगासन का अभ्यास कर रहे हैं देखाना आपने कितना आसान है इन योग असनों का अभ्यास करना और मैंने आपको बहुत आसान आसान तरीके से भी इन योग असनों का अभ्यास बताया ताकि कोई भी इंसान इसका अभ्यास कर ले और सांसों का ध्यान रखते हुए तो दोनों पैरों को ऐसे सीधा कर ले दो पैरों को ऐसे सीधा करें, दस बार हम कर रहे हैं, उत्तान अपादासन का अभ्यास, दस रेपेटेशन, आप इसके तीन सेट कर लेना, दस दस के रेपेटेशन के, तो तीस हो जाएंगे, कैसे सास का ध्यान रखते हुए? सास लीजिये धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे, दो 1, 2, 3, 4 और सास छोड़े 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यानी क्या हुआ कि सास धीरे धीरे लेके उठाना है पैरों को और धीरे धीरे छोड़ते हुए पैरों को ड्रॉप करना है 3, सास ले, सास छोड़े 4, सास ले और सास छोड़े 5, सास ले और सास छोड़े 6, सास ले और सास छोड़े 7, सास ले और सास छोड़े 8, सास ले और सास छोड़े 9, सास ले और सास छोड़े और last, 10, सास ले और सास को छोड़ते हुए दोनों palms को body के side में रख दें अब देखिए बहुत से लोग गलती क्या करते हैं गलती करते हैं बहुत जल्दी अभ्यास करेंगे पैरों को घुटने से मोड़ने हैं ऐसे यह ऐसे जूला जूलेंगे ऐसे जूला नहीं जूलना है जूला जूलेंगे तो जो effect जहां होना है वो वहाँ पे नहीं होगा इस तरीके से तो यह नहीं करना है mistake दूसरी बात अगर दोनों पैर ना उठ पाएं एक साथ तो अब सिर्फ एक एक पैर उठा के अभियाद करें ऐसे एक फिर दो फिर ड्रॉप कर दे right को फिर left को अगर यह भी ना हो पाएं तो सिर्फ एक पैर से एक बार में एक पैर से one two three ऐसे जब दस बार right से कर ले फिर दस बार left से एक सास लेते हुँ उठाया और सास चोड़ते हुए ड्रॉप कर दिया सास लेते हुए उठाया और सास चोड़ते हुए ऐसे ड्रॉप कर दिया और इसका अभ्यास करने के बाद बापस से रेस्ट करें शवासन में अब उत्तान पादासन के अभ्यास के बाद अब हम अभ्यास कर रहे हैं happy baby pose का अभ्यास या आनंद बालासन का अभ्यास जैसे आपने देखा होगा कि घर पे बच्चे किस तरीके से छोटे-छोटे नवजात सीशू किस तरीके से खेलते-कूदते रहते सिर्फ इस posture का अभ्यास उसी तरीके से है तो अभ्यास कैसे करेंगे ज़र देखें बड़ा आसान है और साथ ही अगर आप इसका महिलाएं इसका अभ्यास आप पीरिट्स के दोरान करती है न तो आपको कमर लोवर बैक पर जो दर्द होता है उस दर्द से राहत मिलने में बस कुछ सेकेंड का ही देर लगेगा तो आराम से दोनों पैरों को क्या करेंगे आप ऐसे सीलिंग की तरफ मोर दें अपने पैर के पंजों को क्या करें सीलिंग की तरफ उठाके रखें अपने घुटने को फ्लोर की तरफ करके रखें एसा पैर उठाएं कि घुटना और एंकल एक लाइन में हो और दोनों palms को ऐसे अपने पैर के पंजे पर रखें हल्का सा घुटनों के ऐसे पुष करें कि घुटना फ्लोर की तरफ और पैर का पंजा आपके सीलिंग की तरफ है और दोनों पैरों की बीच में फासला करके रखे इधर से देखे जरा ऐसे इस तरीके से ऐसे दबा के रखे तो आप देख रहे हैं कितनी अच्छी तरीके से दोनों पैर एक दूसरे से दूर है पूरी की पूरी pelvic region कितनी अच्छी तरीके से blood flow improve हो रहा है साथ ही आपकी जो thighs है, thighs पर यहाँ पर बहुत अच्छा आपके दबाव पड़ रहा है तो आप इस चीज को भी ऐसे, हलका सा दबाते रहें, ऐसे और छट की तरफ देखें, इसको कम से कम सासे normal लेते और छोड़ते रहें और इस posture को कम से कम एक मिनट से दो मिनट ऐसे ही इस सिती में आराम से लेते रहें दबाव ज़रूर बना के रखें, सिर्फ ऐसे घुटने मोड के नहीं रखना, हलका सा दबाव ऐसे बना के रखें, और छट की तरफ देखें चाहें, तो आखें मूद लें और अपना ध्यान अपने जरनांगों की तरफ लेके आएं ऐसे ब्रीद करते रहें, ब्रीद करते रहें, ब्रीद करते रहें इतना करने मातर से आप महसूस करेंगे कितना अच्छा एक्टिवेशन पूरे के पूरे हिपरीजन पर हो गया है लोवर बैक पर भी इसका अच्छा इफेक्ट आ रहा है अब दोनों पैरों को एक दूसरे के साथ जोड़ें थाई इसको बेली की तरफ लेके आएं और दोनों हाथों को ऐसे इंटरलॉक कर ले और हलका सा दबाव अपने पेट पर ढागते हैं हलका सा ऐसे स्विंग करें ऐसे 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 तो इससे आपको बड़ा मज़ा आएगा मज़ा आएगा यानि स्पाइनल कौड को अच्छी मसाज मिलेगी साथ ही अभी जो आनंद बालासन करने की वज़ा से पेरों को खोल के रखा था उसमें भी बड़ा आराम मिलेगा अब यह अभ्यास करने के बाद अगले पाँच मिनट तक आराम से ऐसे ही शावासन में लेटे रहें दूरों पेरों को एक दूसरे से दूर कर दे, हातों को एक दूसरे से दूर कर दे, रेस्ट करे तो देखा आपने कितना आसान थाना इन योगा अभ्यासों को करना आशा करती हूँ आपको मेरे द्वारा बताई गई हर एक टेकनीक, हर एक स्टेप अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा हर दिन इनका अभ्यास कीजिए लेकिन ध्यान रखिए कि इन योगासनों का अभ्यास आप सांसों को सिंक्रोनाईज करके कर रहे हैं इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपके बताई हुए किसी टॉपिक पर मैं वीडियो बनाओ तो नीचे तुरंट जल्दी से कमेंट कर दीजे मुझे यकीन मानिए बहुत खुशी होगी आपके बताई हुए टॉपिक पर वीडियो बना कर और साथ ही जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों और रिष्टदारों को जादा से जादा फॉरवर्ड कीजेगा जादा से जादा शेयर कीजेगा इससे मुझे बहुत खुशी मिलती है, बहुत मोटिवेशन मिलता है नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही मिलूंगी तब तक आप सभी अपना बहुत बहुत ध्यान रखियेगा नमस्ते